चानक्य की बिजनस नियम जो हर वेपारी को पता होने चाहिए इन नियमों को फॉलो कर आप भी खड़ा कर सकते हैं करोडों का सामराज दोस्तो आज हम बात करें बिजनस से जुड़े उन नियमों के बारे में जिनी स्वेम चानक्य निती कहा जाता है चानक्य ने एक सफल वेपार को बेहद अच्छे से परिभाशित किया है कि एक सफल वेवसाई क्या होता है और कोई भी वेपार सफल कैसे करते हैं ऐसी कुछ चाणक के नियम इस वीडियो के बादें से हम जानेंगे जिसमें आप भी अपने बिजनस को सफल बना सकें वीडियो को अंतक जरूर देखें एक अच्छी टीम बनाएं किसी भी बिजनस को जब आप बड़े स्थर पर शुरू करते हैं या फर यूँ कहें कि एक ऐसा बिजनस जिसे आप ने अकेले छोटे स्थर पर शुरू किया लेकिन अब उसे धीरे धीरे आगे बढ़ा रहे हैं तो इस वह भाविक है कि आप अकेले से मेहनत से आप अपने बिजनस को आगे बढ़ा रहे हैं और काम कर रहे हैं तो क्या दूशे लोग भी आपकी तरह ही जोश के साथ काम करेंगे तो ऐसे में आपको बेहत सतरकता के साथ अच्छी टीम बनानी होती है जो बिजनस से जुड़े अलग-लग कामों को असानी से प कामिया भी मिल रही है उसे उनके साथ शेयर करें अपने आपको सफल रिजल्ट से हटा कर अपनी टीम को आगे रखे और यदि कुछ बुरा हो जाए तो एक लीडर की तरह आगे आए और जिम्मदारियों का निर्वाख करें उधारन के तौर पर 1989 में हमारे देश ने पहला रॉकेट बना कर लॉच्च करने की कोशिश की थी तब कुछ तकनीकी कारणों से रॉकेट लॉच्च फेल हो गया एपी जब दुलकलामजी इस प्रोजेक्ट के डारेक्टर थे और वो लोगों का सामना करने से डर रहे थे उन्हें इस बात का भी दुख था कि देश के अपने सर ले ली उन्हेंने कहा हम फेल जरूर हुए हैं लेकिन मुझे अपनी टीम पर भरोसा है और हम सफल होंगे इस बात का भी यकीन है इसके एक साल बाद ही कलाम सहब की डारेक्शन में निपतेश ने पहले सेल्फ मेड रॉकेट से सेटलाइट की स्थापना की इसके ब के नीती कहती है कि एक सफल बिजनसमेन को प्रते दिन समय निकाल कर अपने फाइनेंस पर नजर रखनी चाहिए जिससे उसके अकाउंट में कितना बैंक बैलनस है कितना बचट है और आने वाले समय में और कितनी ज़रूरते हैं उन सभी बातों का पूर्णता ग्यान रहे ज बिजनसमेन प्रती दिन अपने खर्चे के बारे में सोचता है ऐसे में आपको ये मालूम करना होगा कि पैसा कहां से आ रहा है और पैसा बढ़ाने के लिए कौन कौन से नए आइडियास पर रिसर्च करनी होगी आदी तो इस तरह से एक सफल बिजनसमेन अपने सोर्सिस का पता करता है वेल्थ क्रियेशन पैसा बनाने के लिए बहुत अधिक मेहनत और धहरे के अवशकता होती है एक सफल आदमी से किसी ने पूछा कि सर आपको सफलता एक रात में मिली कैसा लग रहा है तो उस सफल आदमी ने कहा बेशक मुझे सफलता एक रात में मिली लेकिन य किसी भी वेपारी को ये तो पता ही होगा कि एक समस्या खत्म होती है दूसरी समस्या शुरू हो जाती है जब भी आप एक समस्या का समाधान निकाल लेते हैं उसे हरा देते हैं तो आपको एक नई चुनौती मिल जाती है किसी भी बिजनस को चलाने के लिए उसकी फाइनेशल जरूरतों को manage करना और कमाया हुआ पैसा सही जगा invest करना या फिर बिजनस में निवेश भी सो समझ कर करना आदी steps को बेहत सूजबूच के साथ पूरा करना होगा जिससे आपकी मेहनत का पैसा कहीं भी डूबे नहीं और आपका business मजबूत रहे wealth distribution पैसे को सही जगा पर खर्च करना ये step अपने आप में बहुत जरूरी है कि आप कैसे अपने पैसे को खर्च करते हैं चाड़के के हिसाब से एक महाल लीडर वो होता है जो अपने बनाए गए wealth यानि पैसे को दूसरे की मदद के लिए खर्च करें ऐसी जगा अपना पैसा निवेश करें जो किसी के काम आ सके जैसे छोटे start-up छोटे वेपारी आदी इस तरह से आप अपना पैसा सुरक्षित क करने के साथ किसी की मदद भी कर सकते हैं ओकी क्रेडिट बिजनेस ओकी है